Hello everyone, welcome to Smartiee zone. आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी Delhi police head constable ministerial vacancy 2022 के बारे में। इस वैकेंसी के बारे में मैं आपको इसमें कंप्लीट जानकारी देने वाली हूँ। यहाँ पे मैं आपको इसके सिलेबस के बारे में बताऊंगी, साथ ही इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस इसमें क्या है, Salary आपको कितनी मिलेगी, Age limit क्या है, Eligibility क्या है, कौन-कौन से कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल होंगे, तो ये सभी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो Delhi police head constable ministerial की वैकेंसी जो है वो एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आएगी। एसएससी की जो कैलेंडर जारी हुई थी उसमें आप लोग देख सकते हो recruitment of head constable ministerial in Delhi police examination 2022, जो कि 17 मई 2022 को शेड्यूल है। इसकी जो नोटिफिकेशन है वो 17 मई 2022 को आएगी। 17 मई 2022 से आप इसके फॉर्म फिल कर सकते हैं और 16 जून तक इसके फॉर्म फिलअप जो है वो चलने वाले हैं और इसका एग्जाम डेट जो है वो सितंबर में रखा गया है। अभी इसके बारे में एक शॉर्ट नोटिस जारी की गई है, तो हम लोग इसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन जो कि, अ, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जारी की गई है। ये आपका शॉर्ट नोटिफिकेशन है जहाँ पे आपको बताया गया है कि इसके फॉर्म फिलअप जो है वो 17 मई से स्टार्ट हो जाएंगे। एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे इसका डिटेल नोटिफिकेशन जो है वो 17 मई को यहाँ पे आ जाएगा। तो ये आपको यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन के बारे में बताया गया है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं कि इसमें आपका सिलेबस क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। तो इसमें जो आपकी पोस्ट नेम रहती है वो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की रहती है, जिसमें मेल और फीमेल कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाते हैं। इसमें जो आपको Salary मिलती है वो लेवल 4 के अकॉर्डिंग मिलती है, 25,500 से लेकर के 81,100 तक आपको यहाँ पे Salary मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके Age limit की। तो यहाँ पे जो आपकी मिनिमम Age limit रहती है वो 18 साल रहती है, मैक्सिमम Age limit यहाँ पे 25 साल आपकी रहती है। इसके अलावा आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाता है। ओबीसी को यहाँ पे 3 साल की छूट मिलती है और एससी एसटी को यहाँ पे 5 साल की छूट मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को भी छूट मिल जाती है। तो आप लोग यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी चेक कर सकते हो कैटेगरी वाइज। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो इसमें अगर आपने ट्वेल्थ पास किया हुआ है किसी भी बोर्ड से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। इसमें बात करें अगर इसके सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहाँ पे अगर इसके सिलेक्शन प्रोसेस की हम लोग बात कर ले तो इसमें आपका सबसे पहले कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन आपका होता है जो कि 100 मार्क्स का होता है आपका। उसके बाद यहाँ पे physical endurance and measurement test आपका होता है, पी और एम टी आपका होता है जो कि क्वालिफाइंग नेचर का आपका होता है। उसके बाद इसमें टाइपिंग टेस्ट आपका होता है कंप्यूटर पे जो कि 25 मार्क्स का आपका रहता है। उसके बाद कंप्यूटर टेस्ट होता है यानी कि कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट होता है जो कि क्वालिफाइंग नेचर का रहता है। टोटल जो आपकी फाइनल रिजल्ट बनती है वो 125 मार्क्स के ऊपर बनती है। अगर यहाँ पे बात कर ले जो इसकी जो सीबी एग्जामिनेशन है उसके बारे में, तो यहाँ पे जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन रहता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप का रहता है। इसमें इसमें आपके, अ, पार्ट ए में जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 20 क्वेश्चन रहते हैं 20 नंबर के लिए। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 20 क्वेश्चन रहते हैं 20 नंबर के लिए। जनरल इंटेलिजेंस से क्वेश्चन रहते हैं 25 क्वेश्चन 25 नंबर के लिए।
इंग्लिश लैंग्वेज आपका रहता है जिसमें बेसिक नॉलेज से क्वेश्चन पूछा जाता है, पच्चीस क्वेश्चन रहते हैं पच्चीस नंबर के लिए। उसके बाद यहाँ पे पार्ट ई में आपसे कंप्यूटर फंडामेंटल से क्वेश्चन आता है, एम एस एक्सेल पूछा जाता है, एम एस वर्ड रहता है, कम्युनिकेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, internet W W W and web browser से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। यहाँ पे दस क्वेश्चन रहता है दस मार्क्स के लिए। टोटल जो आपका एग्जाम होगा वो सौ मार्क्स का आपका रहेगा। इसके लिए आपको नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा। आपका जो यहाँ पे एग्ज़ाम होगा उसमें लैंग्वेज जो रहेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही रहेगा। इसमें आपका कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो there will be no negative marking for wrong answer, तो इसमें कोई भी आपका निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। इसके अगर टॉपिक वाइज सिलेबस की हम लोग बात कर ले तो जनरल अवेयरनेस में आपसे क्या क्या पूछा जाएगा उसका टॉपिक यहाँ पे आप देख सकते हो। इसमें आपके history, culture, geography, Indian economy, Indian polity, Indian constitution, scientific research से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे नेबरिंग कंट्रीज से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आपके जनरल अवेयरनेस से ये सारे टॉपिक्स रहते हैं। इसके अलावा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात कर ले तो इसमें आप देख सकते हो कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। टॉपिक सारे यहाँ पे आपको मेंशन किए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस की बात कर ले तो इसमें क्या क्या आपसे पूछा जाएगा, आप यहाँ पे इसका टॉपिक वाइज सिलेबस देख सकते हो। इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो इसमें आपसे क्या क्या पूछा जाएगा, आप इसका टॉपिक वाइज सिलेबस देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर का आता है तो कंप्यूटर में आपसे क्या क्या पूछे जाएंगे यहाँ पे सभी का टॉपिक आपको मेंशन किया गया है। तो आप इस सिलेबस की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। पीडीएफ मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दी है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो इसमें जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा वो ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा, जो कि क्वालिफाइंग नेचर का आपका रहेगा। जो candidate P E N M T जो क्वालिफाई कर जाएंगे उनको यहाँ पे बुलाया जाएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। उसके बाद जो कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट को क्लियर कर जाएंगे उनको यहाँ पे कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो ये आपके यहाँ पे रहेंगे कंप्लीट प्रोसेस। पहले आपका एग्जाम होगा, उसके बाद यहाँ पे आपका फिजिकल होगा, उसके बाद यहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, फिर आपका यहाँ पे कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट आपका रहेगा। बात करें इसके फिजिकल स्टैंडर्ड की, यहाँ पे जो आपकी हाइट मांगी गई है वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मांगी गई है। पाँच सेंटीमीटर का आपको रिलैक्सेशन भी मिल जाता है अगर आप हिल एरिया से आते हो तो। इसके अलावा यहाँ पे एसटी जो कैंडिडेट है उनको भी यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल जाता है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। चेस्ट की बात करें तो 78 सेंटीमीटर से लेकर के 82 सेंटीमीटर यहाँ पे आपका मांगा गया है। 4 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन यहाँ पे मांगा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ले फीमेल कैंडिडेट की, तो यहाँ पे इनकी जो हाइट है वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। पाँच सेंटीमीटर का आपको रिलैक्सेशन दिया जाता है अगर आप हिल एरिया से आते हैं तो, या फिर अगर आप S C S T candidate हैं तो। तो ये आपके यहाँ पे हाइट रहेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ले फिजिकल इंडोरेंस टेस्ट की, तो यहाँ पे जो आपका फिजिकल इंडोरेंस टेस्ट है उसमें आप देख सकते हो एज ग्रुप वाइज आप लोगों को बताया गया है। अगर आपकी एज जो है वो तीस तक है तो आपको सोलह सौ मीटर रेस के लिए सात मिनट का समय दिया जाएगा। अगर तीस से ज़्यादा यानी कि तीस या चालीस के बीच में है तो आपको यहाँ पे आठ मिनट का समय दिया जाएगा, और चालीस से ज़्यादा है तो आपको यहाँ पे नौ मिनट का समय दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आपका लॉन्ग जंप, जिनकी एज तीस तक है उनकी जो लॉन्ग जंप रहेगी वो बारह फीट छः इंच की रहेगी, और हाई जंप आपका तीन फीट छः इंच का रहेगा। जिनकी एज 30 से 40 के बीच में है उनकी लॉन्ग जंप जो है वो 11 फीट छः इंच रहेगी और हाई जंप तीन फीट तीन इंच रहेगा आपका। जिनकी एज 40 से ज़्यादा है उनकी जो लॉन्ग जंप है वो 10 फीट छः इंच आपकी रहेगी और हाई जंप जो आपका है वो तीन फीट का रहेगा। तो ये मेल कैंडिडेट के लिए रहेगा। अगर बात करें फीमेल कैंडिडेट की तो अगर आपकी एज 30 तक है तो आपको 800 मीटर रेस के लिए 5 मिनट का समय दिया जाएगा। 30 से आपकी एज ज़्यादा है, 30 से 40 के बीच में है तो 6 मिनट का समय आपको दिया जाएगा और 40 से ज़्यादा है तो 7 मिनट का समय आपको दिया जाएगा। इसमें आपका लॉन्ग जंप जो होगा वो 30 तक वालों के लिए 9 फीट का रहेगा, हाई जंप 3 फीट का रहेगा और 30 से 40 के बीच वालों के लिए 8 फीट का लॉन्ग जंप रहेगा और हाई जंप आपका 2 फीट 6 इंच का रहेगा। उसके बाद 40 से ज़्यादा जिनकी एज है उनकी लॉन्ग जंप जो है वो 7 फीट की रहेगी और हाई जंप आपका 2 फीट 3 इंच का रहेगा। तो ये आपके फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट में रहेंगे। यहाँ पे आपकी टाइपिंग स्पीड भी मांगी गई है, तो आपकी जो इंग्लिश टाइपिंग स्पीड है कंप्यूटर पे वो 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। अगर हिंदी में है तो 25 वर्ड पर मिनट कंप्यूटर पे होनी चाहिए। तो ये आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। बाकी इसमें वैकेंसी कितनी आने वाली है, तो यहाँ पे जो वैकेंसी निकलती है वो अप्रॉक्सीमेटली 500 साढ़े पाँच सौ के आसपास रहती है। तो जैसे ही इसकी डिटेल नोटिफिकेशन आती है सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। ये वैकेंसी जो है वो ग्रुप सी की वैकेंसी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है। तो इसकी जैसे ही डिटेल नोटिफिकेशन आती है मैं आप लोगों को इसी चैनल पे अपडेट कर दूंगी। फॉर्म फिलअप कैसे करना है सारी जानकारी मैं आप लोगों को जैसे ही इसका फॉर्म फिलअप का लिंक एक्टिवेट होता है वो सभी वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगी। तो आप लोग चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट रखिएगा ताकि जब भी इसकी नोटिफिकेशन आए तो सबसे पहले आप लोगों को पता चल पाए। तो ये थी इसके बारे में कंप्लीट जानकारी। आई होप कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.